हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Lakshay, welcome to our OS placement series. आज हम आ गए हैं हमारे लेक्चर नंबर फाइव पे और हम आज डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही important topic system calls. System call से इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना कि आपको ये टर्मिनोलॉजी तो पता होनी ही चाहिए, साथ ही साथ इसके बारे में जो भी एक इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन है वो आपको पता होनी चाहिए। तो System Calls पे हम डबल क्लिक करने से पहले डिस्कस करते हैं कुछ यार अब तक हमने क्या पढ़ा था। हमने दो चीज़ लास्ट ही वीडियो में हमने जो कंपोनेंट ऑफ OS में दो चीज़ें पढ़ी। सबसे पहले था हमारा यूज़र स्पेस, दूसरा था हमारा कर्नल स्पेस। इसके बीच में हमारे पास एक डिस्टिंक्शन होती है, बीच में डिवीजन होता है। और ये डिवीजन क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास ये दो अलग अलग सेपरेट स्पेसेस हैं, हमें इसमें स्विच करना हो तो हम basically user mode to kernel mode switching करते हैं, राइट। ये हमने डिस्कस किया था। तो अब मैं बोलूँ कि यार User Mode में तो एप्लीकेशन चल रही है, ठीक है, बट एक्चुअली जो ओरिजिनल काम है ना, जो बहुत ही कोर वाला काम है, वो तो कर्नल ही कर रहा है। कर्नल के पास ही जो प्रिविलेज एक्सेस है हार्डवेयर का, यूजर स्पेस के पास तो है ही नहीं। यूजर स्पेस में अगर कोई ऐप टिकटॉक रन हो रही थी तो उसके पास बस कोई एक्सेस नहीं था हार्डवेयर का, ठीक है। तो ये जो डिस्टिंक्शन है, ये जो डिस्टिंक्शन है बीच में, इस चीज़ को मैं कैसे बेसिकली कैसे इस चीज़ को मैं बाईपास कर सकता हूँ इस डिस्टिंक्शन को, तो इसका आंसर है System Calls. System Calls कैसे? System Calls एक ऐसा इंटरफेस है, ऐसा मैकेनिज्म है जिसके द्वारा मैं क्या करता हूँ, मैं एक बेसिकली मैकेनिज्म प्रोवाइड करता हूँ यूजर स्पेस को। यूजर स्पेस में, यूजर स्पेस में क्या, यूजर स्पेस में जो ऐप्स रन हो रही है, जैसे टिकटॉक रन हो रही है, तो टिकटॉक को मैं ऐसा मैकेनिज्म प्रोवाइड करूंगा कि वो किसी तरीके से कर्नल स्पेस से बात कर सके। और कर्नल स्पेस से बात करनी क्यों है? क्योंकि कर्नल स्पेस ही है ऐसी चीज़ जो हमें हार्डवेयर का एक्सेस दिलाएगा, ठीक है, हार्डवेयर का एक्सेस कर्नल स्पेस ही दिलाएगा हमें। तो ये बात हमें समझ आ गई है कि अगर मेरे को कर्नल स्पेस से बात करनी है, कर्नल स्पेस से बात क्यों करनी है? क्योंकि मुझे हार्डवेयर से बात करनी है, हार्डवेयर से मेमोरी लेनी है, सीपीयू की साइकिल्स रिक्वेस्ट करनी है हार्डवेयर से, तो ये सब काम किसी यूजर ऐप को करनी है तो उसे कर्नल के पास जाना पड़ेगा। और कर्नल और यूजर स्पेस क्योंकि दो अलग अलग चीज़ें हैं, इसके बीच में कम्युनिकेशन के लिए एक मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है, वो है System Calls. तो system calls is the only way जिससे हम User Mode और Kernel Mode में स्विच भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब मैं कहूँ कि अगर कुछ भी मुझे करवाना है, से एक Example ले लेते हैं, Example है हमारा, अगर मुझे मान लो मैलॉक करवाना है, मैलॉक करवाना है टिकटॉक मेमोरी में आने से पहले उसे कुछ पर्टिकुलर स्पेस चाहिए होगा, तो जब मैलॉक करने जाएगा तो वो बेसिकली जब User Mode से Kernel Mode में स्विच होगा तो वो स्विच कौन पॉसिबल करेगा, वो System Calls पॉसिबल करेंगे। तो system call is the only way जिससे हम User Mode से Kernel Mode में स्विच हो सकते हैं और कर्नल का एक्सेस पा सकते हैं। तो ये हमें मोटा मोटा समझ आ गया बेसिकली System Calls होता क्या है।
So this video sponsor by Coding Ninjas, India's leading coding education platform. बहुत सारी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी जैसे कि Amazon, Adobe, Commvault अपने टेक्निकल इंटरव्यूज़ में फोकस करती हैं OS वाले पार्ट पर। तो इन इंटरव्यूज़ को क्लियर करने के लिए आपका OS वाला पार्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। सो Coding Ninjas को प्रोवाइड करता है comprehensive and in depth course जो कि इन सारे कंसेप्ट्स को अच्छे से कवर करता है। उसके अलावा जितने भी थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स हैं वो सारे लिनक्स Operating System को मैप करके सिखाए जाते हैं। कोर्स के साथ साथ आपको one on one doubt session भी प्रोवाइड किया जाता है। उसके अलावा जो फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे वो इनविडिया, माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी बड़ी कंपनी से हैं। उसके अलावा मैं बोलूँ तो इस कोर्स में आपको 12 आवर से ज़्यादा का कंटेंट मिलेगा, 150 से ज़्यादा प्रॉब्लम्स आप सॉल्व करेंगे, 12 से ज़्यादा आप प्रोजेक्ट्स में हैंड्स ऑन करेंगे। उसके अलावा Coding Ninjas पे आपको बहुत सारे different different computer science related courses मिल जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज में तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिससे आपको मैक्सिमम अवेलेबल डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you. ठीक है, तो अगर मैं एक Example लूँ इसका छोटा सा, वो एक Example है। मान लो आपने क्या किया, आपको क्या चाहिए, आपका एम क्या है, आपका एम है आपको क्या करना है, एक डायरेक्टरी क्रिएट करनी है, ठीक है, एक न्यू फोल्डर बनाना है, ठीक है। अब मान लो आप दोस्त से लेके आए थे बहुत सारी मूवीज़, और मूवीज़ आपको कॉपी करनी है, और कॉपी करने के लिए आपको एक फोल्डर चाहिए मूवीज़ नाम का, ठीक है। अभी जो फोल्डर चाहिए आपको, ये फोल्डर आप कैसे बनाओगे? आप बोलोगे भैया सिंपल है, कुछ नहीं करना, आपको जाना है माई कंप्यूटर पे क्लिक करना है। माई कंप्यूटर पे क्लिक करने के बाद राइट क्लिक करना है जहाँ भी आप बनाना चाहते हैं अपने बेसिकली फोल्डर को। तो वहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद मूवीज़ टाइप कर दोगे, आपका न्यू फोल्डर बन जाएगा। वाह, बहुत बढ़िया, आपने एकदम सही बोला, बहुत ही आसान काम है। बट ये आसान किसने बनाया है? ये GUI ने आसान बनाया है, GUI ने आसान बनाया है। इतना आसान है नहीं, इतना इतना ईजी जो आपको दिख रहा है ये इतना ईजी है नहीं। OS की वजह से आपको ये बहुत ज़्यादा मतलब ईजी लग रहा है क्योंकि वो कॉम्प्लेक्सिटी को रिजॉल्व कर रहा है आपके लिए, बट इतना आसान है नहीं। कैसे? आप जो GUI में जाके न्यू फोल्डर के बटन को न्यू फोल्डर के बटन को क्लिक करते हो, बटन को क्लिक करते हो, या फिर मैं दूसरा तरीका बोलूँ तो आप मतलब कोई थोड़ा सा शाना बंदा है तो वो GUI use नहीं कर रहा, बोल रहा है मैं तो CLI use करूँगा, मैं जाऊँगा कमांड प्रॉम्प्ट खोलूँगा, कमांड प्रॉम्प्ट खोलने के बाद mkdir command या फिर Terminal खोल के mkdir command चला दूंगा। mkdir command Linux पे यूज़ होती है, ठीक है। और mkdir space movies लिख दूंगा और मैं बेसिकली मूवीज़ का फोल्डर बना दूंगा, ठीक है। तो दोनों ही तरीके एक ही काम को कर रहे हैं, बट ये GUI वाला मेथड जो है वो स्टैंडर्ड यूज़र्स के लिए है और ये मेथड थोड़ा सा आपके जैसे जो शाणे यूज़र है उनके लिए है, ठीक है। तो आपने न्यू फोल्डर बना दिया, बट ये न्यू फोल्डर जितनी आसानी से आपको लग रहा है उतनी आसानी से बना नहीं है। कैसे? क्योंकि GUI जो बटन यूज़ कर रहा है न्यू फोल्डर का, वो इंटरनली mkdir को ही कॉल कर रहा है। और mkdir अब क्या कर रहा है ये मैं बताता हूँ आपको। देखो आपके पास क्या था, आपके पास एक यूज़र स्पेस था, एक Kernel स्पेस था और यहाँ पे हार्डवेयर था, ठीक है।
यूजर स्पेस हो गया, कर्नल स्पेस हो गया और हार्डवेयर हो गया। इसके बीच में हमारे पास एक लेयर होती है, ठीक है, ये दोनों सेपरेट स्पेसेस हैं। अब ये देखो काम कैसे होगा। आपने जब भी मूवीज़ के फोल्डर पे न्यू फोल्डर वाले बटन पे क्लिक किया मूवीज़ फोल्डर बनाने के लिए, या फिर M K D I R space movies चलाया, तो क्या हुआ, आपने जैसे ही न्यू फोल्डर के बटन को क्लिक किया या फिर M K D I R space movies वाली कमांड को चलाया, यूजर स्पेस क्या करेगा, यूजर स्पेस जाएगा यहाँ पर एक इंटरफेस के पास। इस इंटरफेस का नाम क्या है, इस इंटरफेस का नाम क्या है, इस इंटरफेस का नाम है S C I, system call interface, ठीक है। ये System Call इंटरफेस के पास जाएगा और जाके क्या करेगा, वो बोलेगा कि एम के डी I R के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी इम्प्लीमेंटेशन है, जो भी इम्प्लीमेंटेशन है कर्नल पे, उस पे मेरे को ले जाओ। तो ये बेसिकली एस सी आई क्या हुआ, एक एंट्री पॉइंट हुआ कर्नल स्पेस का, ठीक है। तो आपके आपकी इस कमांड ने क्या किया, वो गया एस सी आई के पास, एस सी आई के पास बोला कि मुझे फाइंड कर दो एम के डी I R के कॉरस्पॉन्डिंग मुझे क्या करना है। तो अब मैं रियल में बोलूँ ना तो क्या होगा कि एम के डी I R के कॉरस्पॉन्डिंग ना, एम के डी I R के कॉरस्पॉन्डिंग आपको ना एक इम्प्लीमेंटेशन होगी वहाँ पे कर्नल स्पेस के अंदर, कर्नल स्पेस के अंदर यहाँ पे एक इम्प्लीमेंटेशन पड़ी होगी, ये इम्प्लीमेंटेशन यहाँ होगी, ठीक है। आपका एस सी आई क्या करेगा, एस सी आई बोलेगा कि इस इम्प्लीमेंटेशन को फाइंड करो, इस इम्प्लीमेंटेशन को फाइंड करो, फाइंड करने के बाद कर्नल स्पेस इस इम्प्लीमेंटेशन को रन कर देगा, ठीक है। कर्नल स्पेस इस इम्प्लीमेंटेशन को रन करेगा और रन करने पे होगा क्या, रन करने पे आपने जिस भी फोल्डर पे आप गए होगे, आपने जिस भी फोल्डर पे आपने बेसिकली या जिस भी पोजीशन पे आपने एम के डी आर कमांड चलाई होगी, वो क्या करेगा, वहाँ जाएगा, उसका जो ट्री होगा उस पर एक नोड ऐड करेगा जिसका नाम होगा मूवीज़, ठीक है। और नोड ऐड करके मान लो आप रूट पे ही चला रहे हो ये कमांड, तो रूट पे ही चला रहे हो आप ये कमांड, तो मूवीज़ फोल्डर ऐड हो जाएगा और आपको बेसिकली मूवीज़ नाम की नोड दिखेगी और जी यू आई में आपको क्या दिखेगा, मूवीज़ नाम का फोल्डर दिखेगा। तो ये इस तरीके से कुछ कॉम्प्लेक्स वर्क चल रहा होता है। ये वर्क कौन कर रहा है, ये ये बेसिकली कर्नल ये काम कर रहा है। कर्नल में भी कौन कर रहा है, कर्नल के अंदर एक इम्प्लीमेंटेशन है जो कि बेसिकली ना सी में लिखी होती है। तो मैं बोल सकता हूँ कि जो एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन है, एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन जो है किसकी, एम के डी I R की, वो किस में लिखी है, सी में। तो क्या मैं बोल सकता हूँ जितने भी System Calls है, System Call जितने भी है वो सी में इम्प्लीमेंटेड होते हैं, ठीक है। एक्चुअली ये एक मतलब आ, जिस टाइप की आप सी यूज़ करते हो उससे और भी ज़्यादा लो लेवल कुछ सी होती है जिसमें कि वो डायरेक्ट हार्डवेयर से एक्सेस कर सकता है, हार्डवेयर से बेसिकली काम कर सकता है, इस टाइप की सी लैंग्वेज में वो लिखा होता है। तो system calls are basically implemented in C language, ठीक है। बट आप क्या आप क्या जो देख रहे हो एम के डी I R, वो बस एक इस ऊपर का इम्प्लीमेंटेशन है, अंदर हो सकता है मल्टीपल प्रोसेसेस रन हो रही हो, मल्टीपल कोड एग्जीक्यूट हो रहा हो टू do सो, ठीक है। तो जो आपको दिख रहा है System Calls वो क्या है, वो सिंपली एक इंटरफेस है टू दैट सी इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है। तो ये हो गया आपका छोटा सा आपका इंट्रोडक्शन हुआ आपका System Calls का। तो ये क्यों ज़रूरी है, क्योंकि मुझे, मेरे पास और कोई तरीका ही नहीं है यूज़र स्पेस से कर्नल स्पेस पे जाने का, क्योंकि ये दो सेपरेट एरियाज हैं, ठीक है। कर्नल स्पेस से आपको कोई काम करवाना है, कर्नल स्पेस के पास ही हार्डवेयर का एक्सेस है, आपको हार्डवेयर पे कोई काम कराना है तो आपको System Calls का यूज़ करना पड़ेगा। बेसिकली आपकी यूज़र ऐप को System Call का यूज़ करना पड़ेगा उस काम को करने के लिए। तो ये आपका हो गया System Calls के बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन। अगर मैं एक और Example लूँ, एक छोटा सा Example लेता हूँ मैं, कि अगर मान लो आपने कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट करी, ठीक है, आपने क्या करा, कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट करी, प्रोसेस मान लो आपका हेलो वर्ल्ड आपने कंपाइल करके रखी हुई थी डॉट ई एक्स ई, आपने उसको रन किया। रन करने के बाद सबसे पहला काम क्या होगा, आपने उसे रन किया, रन करने के बाद बेसिकली वो एक System Call ढूंढेगा, System Call ढूंढेगा एग्जीक्यूशन की, ठीक है, वो एग्जीक्यूशन की System Call ढूंढेगा जो कि आपका एस सी आई देगा, आपका System Call इंटरफेस, ठीक है। वो क्या करेगा, वो Kernel Mode में स्विच करेगा काम को, ठीक है, Kernel Mode में हम चले जाएंगे, Kernel Mode स्विच हो जाएगा। Kernel Mode में हम फिर एक प्रोसेस मैनेजमेंट के पास जाएंगे, प्रोसेस मैनेजमेंट के पास जाएंगे, वो क्या करेगा, वो प्रोसेस को क्रिएट करेगा, ठीक है, प्रोसेस को क्रिएट करेगा। प्रोसेस को क्रिएट करने में बहुत सारी चीज़ें होंगी, क्या क्या प्रोसेस को क्रिएट करने के लिए उस पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए आप मेमोरी के अंदर, बेसिकली रैम के अंदर कुछ मेमोरी एलोकेट करोगे। अगर वो प्रोसेस और कुछ भी काम कर रही होगी, जिस तरीके मान लो किसी हार्डवेयर को एक्सेस कर रही है, किसी और आईओ डिवाइस को एक्सेस कर रही है, तो उस टाइप के काम भी बेसिकली ये सारे कर्नल, कर्नल के द्वारा किए जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जब ये सारे काम हो जाएंगे, एक प्रोसेस क्रिएट हो जाएगी फाइनली। जैसे ही प्रोसेस क्रिएट हो जाएगी, प्रोसेस क्रिएट होने के बाद वापस से हम Kernel Mode से User Mode में स्विच हो जाएंगे। ये क्यों होंगे, क्योंकि, क्योंकि Kernel Mode का काम यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है, Kernel Mode का काम खत्म हो गया। अब ये सारी इन्फॉर्मेशन की हाँ जी प्रोसेस क्रिएट हो चुकी है, सारी यूजर स्पेस को देनी है, तो उसके लिए यूजर स्पेस को ये प्रोसेस की इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी और आपको टास्क मैनेजर में या फिर आपके एक्टिविटी सेंटर में आपको दिख जाएगा कि ये पर्टिकुलर प्रोसेस रन हो रही है, या आपको जी यू आई पे वो प्रोसेस, अगर इस प्रोसेस में कोई जी यू आई है, जी यू आई आपको दिखेगी, ठीक है। तो ये इस तरीके से फ्लो चलता है। तो बेसिकली हम स्विच कर रहे हैं कहाँ, कैसे, User Mode, User Mode में आपने डॉट ई एक्स ई पे क्लिक किया था, User Mode से आप फिर Kernel Mode पे गए, Kernel Mode में कैसे गए, through system call. System call क्या है, इंटरफेस है। System Call के बाद जैसे ही आपने Kernel Mode के अंदर हो, Kernel Mode सारा रेलिवेंट वर्क करेगा प्रोसेस को क्रिएट करने का। फिर वापस से प्रोसेस जब क्रिएट होके आप इन्फॉर्मेशन दोगे User Mode को, बेसिकली यूजर स्पेस को, फिर हम वापस से User Mode में स्विच हो जाएंगे इसका मतलब, और फाइनली आपकी प्रोसेस आपको दिख जाएगी। तो इस तरीके से फ्लो चलता रहता है। आप बहुत सारी बेसिकली आप कंप्यूटर चलाते रहते हो तो अंदर ही अंदर ये सारा काम user mode kernel mode switches होता रहता है। और अब मैं बोलूँ कि जैसे ये user mode kernel mode switch होता कैसे है, ये जो user mode to kernel mode switch होता कैसे है, वो कैसे होता है, जब भी आप बेसिकली एग्जीक्यूट करते हो प्रोसेस को, मान लो प्रोसेस को कर, करने के बाद हम एक सॉफ्टवेयर इंटरप्ट कॉल करते हैं।
सॉफ्टवेयर इंटरप्ट कॉल करते हैं। सॉफ्टवेयर इंटरप्ट क्या करता है? सॉफ्टवेयर इंटरप्ट आपको बताया था लास्ट लास्ट वीडियो में मैंने शायद कि सॉफ्टवेयर इंटरप्ट होता क्या है, कुछ नहीं, आप एक काम कर रहे हो, बस सीपीयू को बोला रुक एक सेकंड, दो, दो मिनट के लिए इस काम को रोक और जल्दी से ये इंपॉर्टेंट काम आया इसको कर ले, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर इंटरप्ट का यूज़ करके हम User Mode से Kernel Mode में स्विच करते हैं या Kernel Mode से User Mode में स्विच करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें चलती हैं हमारी, और ये हमारे एग्जाम्पल्स हो गए System Calls के, दो एग्जाम्पल दिए आपको। उसके अलावा यार हम डिस्कस कर सकते हैं कैटेगरी ऑफ System Calls, ठीक है। ये हमारे दो एग्जाम्पल हो गए। अब यार हम एक बार नोट्स पे नज़र डाल लेते हैं। नोट्स पे नज़र डालें तो इसकी एक बढ़िया सी डेफिनेशन लिखी गई है, ठीक है। बट डेफिनेशन के पास जाने से पहले अगर मैं बोलूँ कि आपसे इंटरव्यूअर क्वेश्चन पूछे how do apps interact with kernel, तो आपका क्या आंसर होगा? सीधा सीधा आंसर होगा आपका System Call. System Calls देने के बाद ही वो खुश हो जाएगा और आपसे उसके बारे में आगे पूछेगा, कोई Example देने के लिए बोलेगा। Example में हमने लिख दिया कि M K D I R L A K S करके मान लो आपने फोल्डर बनाया तो इस तरीके से फोल्डर बन जाएगा आपका। ये सारी डिस्कशन अभी जस्ट हमने की है। सिमिलरली प्रोसेस क्रिएट कर रहे हैं हम, user mode kernel mode switch हो रहे हैं, ठीक है। User mode to kernel mode, user space to kernel space कैसे हम बेसिकली स्विच करेंगे, वो सॉफ्टवेयर इंटरप्ट के थ्रू। System Call सी में इंप्लीमेंटेड होती है। अब इसकी एक डेफिनेशन देख लेते हैं प्यारी सी, अगर कोई बोल दे कि उसको डिफाइन कर दो इंग्लिश में कैसे करोगे। A system call is a mechanism using which a user program can request a service from the kernel for which it does not have the permission to perform. ठीक है, User Mode के बाद बहुत लिमिटेड एक्सेस है, तो जो जो काम वो नहीं कर सकता उस काम को करने के लिए हम Kernel Mode पे स्विच होते हैं। स्विच होने के लिए जो मैकेनिज्म है वो क्या यूज होता है, वो होता है System Call. अब इसका एक बढ़िया सा डायग्राम देख लेते हैं। डायग्राम में कुछ एक और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, वो क्या है कि आपका यूज़र ऐप है, ठीक है, राइट, यूज़र ऐप है, अभी हमने देखा यूज़र ऐप। मान लो आप यूज़र ऐप से क्या करना चाहते हो, यूज़र ऐप से आप मान लो System Call कोई कॉल कर रहे हो तो किस तरीके से जाएगी। तो अगर मैं नॉर्मल बात करूं कि एक नॉर्मल लिनक्स सिस्टम में, तो लिनक्स सिस्टम में एक जी लिब सी होती है, ये C plus plus implemented library है, C sorry C implemented library है, सी प्लस प्लस नहीं सी। तो ये बेसिकली यूज होती है एस सी आई को कॉल करने के लिए। S C I is system call interface, system call interface को कॉल करने के लिए। तो आप पहले जी लिब सी को कॉल करते हो या अभी आप User Mode में ही हो। जैसे ही फिर एक सॉफ्टवेयर इंटरप्ट कॉल होता है, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट कॉल क्या करता है, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट बोलता है कि अब चलो हमें मूव करना है user mode to kernel mode. तो Kernel Mode में मूव करने के लिए हम फिर एस सी आई को कॉल करते हैं। एस सी आई देखता है कि भाई M K D I R जो लिखा है हमारा, इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो इम्प्लीमेंटेशन है, इम्प्लीमेंटेशन है जो कि सी में लिखी होगी वो कहाँ पे है, वो इम्प्लीमेंटेशन कर्नल पे मैप होएगी। फिर कर्नल उस पर्टिकुलर इम्प्लीमेंटेशन को, जो इम्प्लीमेंटेशन है उसको रन करेगा। उस पर्टिकुलर इम्प्लीमेंटेशन को रन करने के बाद हार्डवेयर पे वो काम हो जाएगा। हार्डवेयर यहाँ पे डिस्क है मान लो, तो डिस्क के अंदर वो पर्टिकुलर फोल्डर बन जाएगा, एक डायरेक्टरी क्रिएट हो जाएगी। तो इस तरीके से फिर हम एक पर्टिकुलर हमें जो मूवीज़ वाला Example था, मूवीज़ वाला फोल्डर बन जाएगा और फिर हम रिट्रेस कर जाएंगे वापस से और हमें User Mode में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि मूवीज़ फोल्डर बन चुका है।
तो ये हमारा एक Example हुआ एक डायग्राम के द्वारा, ये आप डायग्राम इंटरव्यू को बना के दिखा सकते हो जल्दी से समझाने के लिए। अब हम नेक्स्ट चलते हैं Types of System Calls. तो Types of System Calls अगर मैं बोलूँ तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ टाइप्स है हमारे पास पाँच। तो पांच टाइप के हमारे System Call होते हैं। सबसे पहले प्रोसेस कंट्रोल या प्रोसेस मैनेजमेंट भी बोल सकता हूँ मैं इसको, फिर file management, device management, information maintenance और कम्युनिकेशन मैनेजमेंट। इसका ब्रीफ मैं आपको कर देता हूँ। Process management system calls that are related to creating the process, deleting the process, waiting for a process, ठीक है, टर्मिनेट करना, उसके लिए बेसिकली मेमोरी एलोकेट करना, डी एलोकेट करना, ठीक है, इस टाइप के काम होते हैं। प्रोसेस के एट्रीब्यूट सेट करना, ठीक है, उसके एट्रीब्यूट्स गेट करना, ठीक है, इस टाइप की चीज़ें प्रोसेस कंट्रोल System Calls में होती हैं। ठीक, दूसरी कैटेगरी क्या है, फाइल मैनेजमेंट। फाइल मैनेजमेंट अभी हमने जो Example लिया था, फाइल को क्रिएट करना, डिलीट करना, फाइल को ओपन करना, क्लोज करना, रीड करना, राइट करना, रिपोजिशन करना। रिपोजिशन क्या होता है कि जब भी आप फाइल मान लो रीड कर रहे हो, रीड करते हुए आपको आप जीरो पोजीशन से रीड नहीं करना चाहते, आप रीड करना चाहते हो मान लो ट्वेंटी पोजीशन से, ट्वेंटी करेक्टर से, ठीक है, तो उस चीज़ के लिए रिपोजिशन यूज होता है। गेट एंड सेट एट्रीब्यूट्स तो हमें पता ही है। गेट सेट एट्रीब्यूट्स में क्या है, जैसे बेसिकली Example लूँ तो सिक्योरिटी, सिक्योरिटी किसी फाइल को आप देखोगे तो उसके अंदर परमिशंस होती हैं कि इसकी इस पर्टिकुलर फाइल की परमिशन, मान लो कोई फाइल है, मान लो फाइल है L A K dot T X T, इसकी परमिशन मैं, मैं मान लो बोलूँ कि सिर्फ एल ए के यूज़र को है, Lakshay यूज़र को है, मान लो Lakshay यूज़र को, तो कोई और यूज़र है, मान लो कोई राम यूज़र है, तो राम यूज़र को इसकी नहीं होगी एक्सेस, ठीक है। तो इस टाइप के एट्रीब्यूट सेट करने के लिए कि कोई और यूज़र इसको मॉडिफाई, डिलीट, क्रिएट ना कर पाए, तो फाइल मैनेजमेंट की कुछ इस टाइप की System Calls भी होती हैं। इसके Example भी हम भी डिस्कस करेंगे। उसके अलावा एक अपने पास एक डिवाइस मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजमेंट में क्या है, हमारा डिवाइस को रीड करना, राइट करना, उसके एट्रीब्यूट्स को गेट करना, सेट करना, उसको अटैच डिटैच करना, इस टाइप के काम होते हैं हमारे डिवाइस मैनेजमेंट System Calls में। इंफॉर्मेशन मेंटेनेंस में क्या होता है, इंफॉर्मेशन मेंटेनेंस कुछ भी नहीं है, ये नॉर्मली डिफरेंट प्रोसेसेस की इंफॉर्मेशन हो गई, डिवाइस की इंफॉर्मेशन हो गई, टाइम जो सेट होता है आपका, ठीक है, टाइम, डेट एंड टाइम, और सिस्टम का कुछ डेटा होते हैं उनको सेट करने के लिए बेसिकली इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट मॉड्यूल या फिर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट System Call इसीलिए यूज होता है। उसके बाद आप अपना है कम्युनिकेशन मैनेजमेंट। तो कम्युनिकेशन मैनेजमेंट जो है ना, ये रिलेटेड होता है, हमने अभी लास्ट टू लास्ट वीडियो में पढ़ा था आईपीसी, इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन के बारे में। तो इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन क्या था? इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन का मतलब था कि भाई दो अलग अलग प्रोसेसेस है, सेपरेट स्पेसेस में चल रही हैं, उनको आपस में कम्युनिकेट करना है, तो उस बेसिकली उसका मैकेनिज्म है इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन, ठीक है। तो उस इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन को करने के लिए कम्युनिकेशन मैनेजमेंट यूज होता है। जैसे एक Example बताया था, मान लो प्रोसेस ए है, प्रोसेस बी है, इसके बीच कम्युनिकेशन करने के लिए एक पाइप चाहिए होती है, तो पाइप को बनाना, उसकी मेंटेनेंस करना, ठीक है, उसका क्रिएशन, डिलीशन, ये सारे काम कम्युनिकेशन मैनेजमेंट में होते हैं, ठीक है।
और रिमोट डिवाइसेस हो गए, जैसे जैसे मान लो आपने लैन वगैरह जोड़ी हुई है, ठीक है, इस टाइप की चीज़ें कम्युनिकेशन मैनेजमेंट में आते हैं। अब मैं इसके कुछ एग्जांपल्स लूँ तो हम मैंने ट्राई किए हैं कि विंडोज़ के और यूनिक्स के दोनों के एग्जांपल्स मैं ले सकूँ। तो इसमें क्या है, हमारे पास प्रोसेस कंट्रोल के अंदर क्रिएट प्रोसेस फॉर्क यूज़ होता है, एग्जिट प्रोसेस के लिए एग्जिट यूज़ होता है, wait for single object wait. तो तीन System Calls कैसे काम करती हैं? फॉर्क क्या करता है? फॉर्क क्या करता है? फॉर्क कुछ नहीं करता, वो क्रिएट करता है किसी भी प्रोसेस को, ठीक है। अब मैं एक एक, एक चीज़ बताऊँ ना आपको कि जब भी कोई सिस्टम चलता है ना, जैसे आपका कंप्यूटर ऑन हुआ, कंप्यूटर ऑन होने के बाद सबसे पहले ना एक एक रूट प्रोसेस होती है, उसको जीरोथ प्रोसेस बोल देता हूँ मैं। इसके बाद जितनी भी प्रोसेसेस बनती है ना, वो सारी ना उसकी चाइल्ड होती हैं एक टाइप से, ठीक है, सारी उसकी चाइल्ड होती हैं। तो फॉर्क क्या करती है, किसी भी एक प्रोसेस का चाइल्ड बनाती है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि आप मान लो Terminal आपने ऑन किया, Terminal ऑन किया, Terminal ऑन करने के बाद आप उस Terminal के अंदर मान लो आप कोई प्रोसेस बना रहे हो, बेसिकली कोई एग्जीक्यूटेबल है ई उसे रन कर रहे हो Terminal के अंदर, तो मैं Terminal को बोल सकता हूँ कि ये इसकी पेरेंट प्रोसेस थी, ठीक है, और जो, जो Terminal से जो आपने ई रन करी है वो आपकी चाइल्ड प्रोसेस हुई। तो फॉर्क ना हमेशा चाइल्ड प्रोसेस बनाता है, तो कंप्यूटर के अंदर ना कोई भी न्यू प्रोसेस नहीं बनती, सारी चाइल्ड ही होती हैं एक दूसरे की, ठीक है। तो फॉर्क का काम हमारा ये हो गया, ठीक है। एग्जिट का मतलब उस प्रोसेस को एग्जिट कराना, जब एग्जिट कॉल करते हैं हम प्रोसेस प्रोसेस के लिए, ठीक है। एग्जिट क्या करेगा, मेमोरी डीएलोकेट करेगा and so and so, basically उसके टास्क टास्क टेबल में जाके लिख देगा कि ये प्रोसेस एग्जिट हो चुकी है, ठीक है। फिर आता है आपका फाइल मैनेजमेंट के कुछ एग्जांपल्स हैं आपका open, read, close, C H mode, C unmask और C H on. C H mode क्या करता है, बेसिकली मोड सेट करता है फाइल का। फाइल का मोड मतलब जो अभी हमने बात करी कि फाइल रीडेबल है, राइटेबल है, रीड ओनली रीड कर सकते हैं, रीड राइट भी कर सकते हैं, इस टाइप की चीज़ें। और सी एच ऑन क्या करता है, सी एच ऑन क्या करता है normally change ownership. C H का मतलब चेंज, ओ डब्ल्यू एन का मतलब ऑनरशिप, ऑनरशिप चेंज करना, यानी कि वो जो मैंने एग्जांपल दिया था कि ये फाइल जो पर्टिकुलर है ये सिर्फ Lakshay नाम का यूजर है वही एक्सेस कर सकता है और कोई एक्सेस नहीं कर सकता। उसके अलावा डिवाइस मैनेजमेंट की कुछ है, आप रीड राइट होती है, इसमें आई ओ सी टी एल होती है कंसोल मोड सेट करने के लिए। उसके अलावा इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट के अंदर get P I D, alarm, sleep, और इसके अंदर डेट भी होती है कमांड। अगर आप नॉर्मली Terminal पे जाके अपने डेट लिखोगे ना तो डेट एंड टाइम शो करेगा। तो ये System Call भी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट के अंदर ही आती है। उसके बाद कम्युनिकेशन में हमने बात करी पाइप, पाइप मैंने बताया आपको प्रोसेस ए है, प्रोसेस बी है, इसके बीच में पाइप सेटअप करने के लिए पाइप कमांड यूज होती है। सी एच एम गेट, जो आपको बताया था कि आई पी सी के अंदर दो तरीके होते हैं, एक शेयर्ड मेमोरी वाला तरीका और दूसरा होता है मैसेज पासिंग। जो मैसेज पासिंग वाला तरीका है वो पाइप के थ्रू होता है, और जो शेयर्ड मेमोरी वाला तरीका है वो एस एच एम गेट के थ्रू होता है। एस एच एम गेट क्या करता है, वो कुछ नहीं करता, वो पर्टिकुलर जो शेयर्ड मेमोरी जिसके थ्रू जो प्रोसेस ए प्रोसेस बी एक शेयर्ड मेमोरी के थ्रू जो कम्युनिकेशन कर रही थी, उस शेयर्ड मेमोरी को गेट करने के लिए ये वाली पर्टिकुलर कमांड यूज होती है, ठीक है। इसके अलावा एक एम मैप वाली कमांड है, ये क्या करती है आपको, ये मैप और अनमैप करती है डिवाइसेस को मेमोरी पे, ठीक है, वर्चुअल मेमोरी पे भी मैप करती है। इसके बारे में ना हम आगे पढ़ेंगे, आप ज़्यादा कंफ्यूज मत हो कि एक्चुअली आपको जानना ही जानना है कि सारी जो System Calls है वो करती क्या है। आपको एक होमवर्क देना चाहूँगा, वो होमवर्क ये है आपको कि जितनी भी System Call इस पेज पे लिखी हुई हैं आप जाके उसके बारे में सर्च करोगे। तो आज का होमवर्क क्या है, ऑल System Calls जितनी भी यहाँ पे लिखी हुई हैं उसके बारे में आप इंटरनेट पे सर्च करोगे, ठीक है। इंटरनेट पे सर्च करोगे तो ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, जो जो मैंने डायरेक्टली डिस्कस करी है वो आपको ज़्यादा पता होनी चाहिए सिंपली, ठीक है। उसके अलावा जो ये जितनी भी System Calls है उसके बारे में थोड़ा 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 पढ़ लेना, ठीक है। ये आपको थोड़ा थोड़ा आपको इंट्यूशन हो जाएगी कौन सी System Call क्या करती है। ऐसे कोई डायरेक्टली नहीं बोलेगा कि सारे System Calls का नाम बताओ, एक दो का नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मेन है कि वर्किंग क्या है, System Call होता क्या है, वो ज़्यादा पता होना चाहिए आपको। उस अब हम कोशिश करते हैं कि आपको छोटा सा Example देते हैं प्रोसेस मैनेजमेंट के अंदर System Call का, ठीक है। तो चलो यार स्क्रीन पे चलते हैं, Example देखते हैं। वो Example होगा मेरा प्रोसेस कंट्रोल System Calls का मैं Example देना चाहूँगा, उसमें हम फाइल मैनेजमेंट का भी कुछ यूज़ करेंगे। तो अगर मैं एक Terminal खोलूँ, Terminal खोलने के बाद मैं अभी किस डायरेक्टरी में हूँ ये देख लेता हूँ। ओके, मैं डायरेक्टरी में जाता हूँ, डेस्कटॉप पे आ जाते हैं हम, डेस्कटॉप पे आते हैं, डेस्कटॉप पे हम विम करते हैं। विम करने के बाद मैं एक स्क्रिप्ट बनाता हूँ हेलो डॉट एस एच करके, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक टेम्परेरी डॉक्यूमेंट बना रहा हूँ। अब जब मैं उसको एडिट करूँगा, एडिट करूँगा, एडिट करके मैं लिख देता हूँ, एक बैश स्क्रिप्ट बना रहे हैं हमें, तो ये सब लिखना पड़ेगा जस्ट टू नो कि ये एक बैश स्क्रिप्ट है। उसके बाद मैं वाइल लिखता हूँ, वाइल लिखने के बाद मैं ट्रू लिख देता हूँ, ठीक है। ट्रू लिखने के बाद मैं डू करूँगा, मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं बैठ के hello world hello world print करता रहता हूँ बस, हेलो CodeHelp प्रिंट करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद मैं स्लीप कर देता हूँ वन सेकेंड के लिए और मैं डन कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो अब तक क्या करा है मैंने, एक टेम्पररी डॉक्यूमेंट बनाया है। ये डॉक्यूमेंट कहाँ बन रहा होगा, मेमोरी में बन रहा होगा। उसके बाद अब मैं क्योंकि डेस्कटॉप के अंदर था, ठीक है। अब देखो ये एक डिवाइस बेसिकली फाइल मैनेजमेंट का काम आएगा अब यहाँ पे। अब फाइल मैनेजमेंट का काम कैसे आएगा, मैं डेस्कटॉप पे हूँ, अब मैं इसको सेव करने जा रहा हूँ, तो वो क्या करेगा, वो पर्टिकुलर एरिया पे जाएगा, यानी डेस्कटॉप वाले फोल्डर पे जाएगा, पूरी जो हायरार्की बनती है मेरी ट्री स्ट्रक्चर है, उसमें जाके इस फाइल को क्रिएट करके सेव कर देगा। अब सेव कैसे करेंगे हम इसको, मान लो कॉलन डब्ल्यू क्यू सेव। अब आप देखो यहाँ पे एक फाइल आ गई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, यहाँ पे अभी हमने जस्ट क्रिएट करी है फाइल कोई System Call का यूज करके, ठीक है। तो कौन सी System Call यूज हुई होगी यहाँ पर, यहाँ पे सबसे पहले हमने फाइल डिस्क्रिप्टर बनाया होगा तो ओपन यूज हुई होगी, ठीक है। फिर उसको हमने टाइप करा, फिर उसके बाद राइट वाली कमांड यूज़ हो गई होगी। जब हमने पूरा फाइल को एडिट कर दिया और राइट करने के लिए गए हम, तो पर्टिकुलर उसमें जाके फाइल उसने क्रिएट करी होगी, तो ये राइट कमांड यूज़ हुई होगी, तो राइट के कॉरस्पॉन्डिंग इंप्लीमेंटेशन यूज़ हुई होगी, तो राइट System Call यूज़ हुई है बेसिकली। अब मैंने एक फाइल बना दी है, अब मैं इसको रन करूँगा, ठीक है, अब मैं इसको रन करूँगा बैश हेलो डॉट एस। अब क्या होगा बताओ, सोचो सोचो। अब प्रोसेस मैनेजमेंट वाली System Calls का काम आएगा। यहाँ पर क्या होगा, ये पर्टिकुलर Terminal है, इस पर्टिकुलर Terminal का चाइल्ड बनेगा, यानी कि हम फॉर्क System Call का यूज करेंगे और एक प्रोसेस बना देंगे, उस प्रोसेस का नाम होगा हेलो हेलो डॉट एस एच। देखो ये एंटर करा, एक प्रोसेस बन चुकी है अब, ठीक है। अब इस प्रोसेस बन चुकी है, भैया आप झूठ बोल रहे हो, प्रोसेस तो कुछ नहीं बनी है। मैं आपको एक Example देता हूँ, Example नहीं आपको प्रूफ देते हैं। ये देखो प्रोसेस बनी है कैसे, पी एस एक कमांड होती है पी एस माइनस ए, ये देखो आपको क्या दिख रही है, यहाँ पर प्रोसेस बन गई है एक, ठीक है। अभी प्रोसेस बन गई है, इसकी पीआईडी भी मिल गई है मुझे, ठीक है। जब मैंने P S minus A command चलाई होगी, जब मैंने P S minus A command चलाई होगी तो ये पूरे जो टेबल बनने के लिए इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट System Call का यूज हुआ होगा और उसने पर्टिकुलर गेट पीआईडी करके पीआईडी ला के दी होगी जो यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। तो देख लो कैसे सिंक्रोनाइज सारा काम हो रहा है। सबसे पहले हमने फाइल मैनेजमेंट System Calls का काम लिया, फिर उसके बाद हमने प्रोसेस मैनेजमेंट System Call का काम लिया, फिर उसके बाद हमने इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट System Call का काम लिया, ठीक है। तो अब मैं अगर देखूं, अगर एक एक और चीज़ बताऊं जो मैंने बताया था आपको कि फॉर्क कमांड जो होती है किसी भी पेरेंट का चाइल्ड बनाती है, ठीक है। तो P S minus A L करूंगा तो आप देखो आपको यहाँ पर इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ये जो पर्टिकुलर कमांड है इसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको एक पी I D दिख रही होगी, ठीक है। पी I D इसकी प्रोसेस I D है, एक पी पी I D दिख रही होगी। पी पी I D क्या है, पेरेंट की पी I D, parent ये है यहाँ पे Terminal हमारा, ठीक है। तो ये चल रही है हमारी। अब चलते चलते अब हम क्या कर रहे हैं, बोर हो गए ये चलने तो कुछ खास तो कर नहीं रही। अब हम इसको किल करना चाहते हैं। किल करने के लिए आप दोबारा से पी एस माइनस से देखो तो इस फाइल इसकी पी I D मुझे दिख रही है, तो मैं किल कमांड का यूज़ कर लेता हूँ। Kill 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 minus nine, kill minus nine इसलिए यूज होता है कि मैं अब्रप्टली किल करना चाहता हूँ, फोर्सफुली किल करना चाहता हूँ, ठीक है। Kill minus nine one nine three five four, ठीक है, ये इसकी पी I D, इसको मैं एंटर करूंगा तो दूसरे Terminal पे ये किल हो गई है, ठीक है। तो किल कमांड भी एक, जो किल है वो भी एक System Call है। System Call ये क्या हुआ होगा, किल जैसे ही आपने क्लिक किया वो गई होगी User Mode से Kernel Mode पे ये कमांड, Kernel Mode में जाके उसने देखा कि पर्टिकुलर पीआईडी रन हो रही है, उसको जाके किल कर दिया, सीपीयू को बोल दिया शटअप, इसको छोड़ दो, इस पे काम नहीं करना, प्रोसेस को मेमोरी से उड़ा दिया, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। आपको छोटा सा Example दिया कैसे किल कन्वर्ट कर दिया। आपको होमवर्क देता हूँ मैं, एक, एक और होमवर्क देता हूँ, उसमें क्या करो आप, आप ये जितनी भी कमांड्स लिखी हुई है ना, इसको इसके बारे में जो नेट से तो पढ़ोगे, उसके अलावा Terminal पे भी ना आप ऐसे पढ़ सकते हो। अगर मैं मैन करूँ, मैन कमांड यूज़ करके किल का यूज़ करूँ, तो अब देखो इसके बारे में इन्फॉर्मेशन आ गई है कि बोल रहे हैं किल क्या करता है, टर्मिनेट और सिग्नल ए प्रोसेस, एक प्रोसेस को सिग्नल करते हैं हम। डिफरेंट टाइप के एट्रीब्यूट्स हैं, माइनस एल, माइनस वन, ये डिफरेंट टाइप के इंटरप्ट्स हैं, ठीक है। टू इंटरप्ट, थ्री क्विट करना है, नाइन से किल होता है, अब अबोर्ट होता है, ठीक है, अलार्म क्लॉक, ब्ला ब्ला, ये सारी चीज़ें ना आप बैठ के पढ़ो एक बार, थोड़ा सा टाइम दो इसको, ठीक है। इतना खास ज़रूरी तो नहीं है, बट आप देखोगे, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आप चीज़ें फैमिलियर हो जाएंगी, आसान लगने लग जाएंगी, ठीक है। तो ये थी हमारी वीडियो System Calls पर, ठीक है। आई होप आपको समझ आया होगा, आपका होमवर्क आपको समझ आ गया। आपको दो होमवर्क दिए गए हैं जिसमें कि जितने भी नोट्स के अंदर System Calls लिखी हुई हैं उनके बारे में आप एक बार नेट पे सर्च करोगे, ठीक है, नेट पे सर्च करोगे, इसके बारे में पढ़ोगे। उसके बाद नेट पे सर्च करने के बाद आप एक बार इन कमांड्स को चला के भी देख लेना अगर आपका मन हो तो। उसके अलावा आप Terminal पे भी मैन कमांड का यूज़ करके इसका यूज़ कर सकते हो। तो ठीक है, डन करते हैं इस वीडियो को। देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।